Hello everyone, welcome to the VIP Eduserv, जहां मिलते हैं आपको एग्जाम रिलेवेंट कंटेंट। मैं विपुल और आज की इस वीडियो में मैं आप बात करने वाला हूं आपसे SBI PO mains exams के लिए एसे एंड लेटर राइटिंग, यानी कि डिस्क्रिप्टिव का जो सेक्शन होता है उसमें एसे और लेटर आते हैं, उसे कैसे लिखना चाहिए और जो भी आपके डिफरेंट डाउट्स होते हैं वो सारे डाउट्स मैं आपको बताऊंगा। कब कहाँ पे स्पेस बार यूज़ करना है, कब इंटरप्रेस करना है, उसमें जो डिफिकल्टी आती है आपको एग्जाम में वो सारे डाउट्स भी मैं क्लियर करूंगा। और साथ ही साथ मैं आपको यहाँ पे एक LIVE DEMO भी दूंगा, मैं लिख के दिखाऊंगा कैसे लिखते हैं, क्या फॉर्मेट होना चाहिए, एसे का फॉर्मेट क्या होता है, लेटर का फॉर्मेट क्या होता है, कैसे कैसे क्वेश्चंस आते हैं आपके SBI PO के डिस्क्रिप्टिव पेपर में, वो सारी चीज़ें यहाँ बात करेंगे। अगर आप डेफिनेटली इस वीडियो को देखते हैं तो डेफिनेटली आप आराम से अपने इस सेक्शन में एक अच्छा स्कोर कर पाएंगे। तो आगे बढ़ते हैं। अगर चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। और ये कुछ लाइव सेशन चल रहे होते हैं हमारे इस चैनल पे, जहाँ पे मैं आपको क्वांट पढ़ा रहा होता हूँ, जिसमें अभी SBI PO की सीरीज चल रही है, जहाँ पे हम लोग final revision, previous year questions, बहुत सारी चीज़ें कर रहे हैं। आज शाम सात बजे भी आपकी एक क्लास होगी, जरूर जुड़िएगा, जहाँ पे हम लोग एक्सपेक्टेड पेपर करेंगे, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे क्वांट के। तो लाइव क्लासेस के लिए नोटिफिकेशन हमेशा ऑन रखिएगा। और ये कुछ प्लेलिस्ट हैं जहाँ पे आपको मेंस के रिगार्डिंग और प्रीलिम्स दोनों के लिए आपको इस चैनल पे सब कुछ मिल जाती है। स्ट्रैटेजी, क्वांट के questions, different different concepts, complete quant, सब कुछ आपको यहाँ पे मिल जाती है। डिफरेंट प्लेलिस्ट बनी हुई जिसे आप जाके यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, अपने मेंस एग्जाम के प्रिपरेशन को और अच्छा कर सकते हैं, प्रीलिम्स एग्जाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं एग्जाम के पैटर्न की, जहाँ पे ये तो मैंने बता रखा है पहले ही। डिस्क्रिप्टिव पेपर आप यहाँ 50 मार्क्स के आते हैं, 30 मिनट्स का टाइम दिया जाता है और इसमें दो होती है, यानी कि एक आपका लेटर एक ऐसे होता है, जहाँ पे लेटर राइटिंग 20 मार्क्स के होते हैं, एसे राइटिंग 30 मार्क्स के होते हैं। लेटर आपको लिखना होता है 150 से 200 वर्ड्स के बीच में और ऐसे लिखना होता है 250 से 300 वर्ड्स के बीच में। दोनों से लेटर और ऐसे दोनों से तीन तीन टॉपिक आपको दिए जाते हैं, जिसमें से किसी एक पे आपको लिखना होता है। इस तरीके से पेपर का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, 50 मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन होता है और समय होते हैं 30 मिनट ओवरऑल टाइमिंग, ठीक है। और ये जो आप देख पा रहे हैं 150, 200 वर्ड्स, 250, 300 वर्ड्स, ये आप वहाँ पे जब आप पेपर अटैम्प्ट कर रहे होंगे वहाँ पे इंस्ट्रक्शन के फॉर्म में वहाँ पे दिया जाएगा आपको कितने वर्ड्स में लिखना है, तो जो दिया जाएगा उस इंस्ट्रक्शन को आप वहाँ पे फॉलो करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। लेटर राइटिंग जो होते हैं, जो प्रीवियस कुछ क्वेश्चन पूछे गए हैं SBI PO exam में, जहाँ पे लेटर में आपको दो टाइप के देखने को मिलते हैं, formal letter and informal letter. तो फॉर्मल लेटर वो होता है जो कि आप किसी फॉर्मल पर्सन लिख रहे होते हैं, like branch manager, newspaper editor या फिर किसी भी अथॉरिटी को लिख रहे होते हैं, डीएम को लिख रहे होते हैं, ऐसे को बोलते हैं फॉर्मल लेटर। और दूसरा होता है इनफॉर्मल, जहाँ पे अपने आप भाई बहन, रिश्तेदार, अपने दोस्त या फिर इस तरह के किसी पर्सन को लिख रहे होते हैं, उसे बोलते हैं हम लोग इनफॉर्मल लेटर। जहाँ पे कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो वो पूछे गए हैं SBI PO में, सैम्पल के लिए मैंने ये क्वेश्चन ले लिया है यहाँ पे। To write a letter to manager for conversion from आप, आपका अकाउंट माइनर अकाउंट है, मेजर में कन्वर्ट करना है, इसके लिए लिखना है। Letter to HR manager applying for the post of HR executive. आपके न्यूज़पेपर को, न्यूज़पेपर के एडिटर लिखना है लेटर, जहाँ पे that if that a famous actor passed away, इसके बाद लिखना है। इस तरीके डिफरेंट डिफरेंट जनरली आपको क्या होता है ना, तीन टॉपिक्स दिए जाते हैं, जिसमें से एक टॉपिक जो आपका होता है वो ब्रांच मैनेजर को होता ही है। जनरली ऐसा मैंने देखा है एग्जाम में, तीन में से एक टॉपिक आपके ब्रांच मैनेजर को होता है और दूसरा कुछ और भी होता है, तीसरा आपका एक इनफॉर्मल होता है जहाँ पे फ्रेंड को या फिर अपने छोटे भाई को, छोटी बहन को ऐसे कुछ लिखना होता है। और ऐसे के टॉपिक देखेंगे जहाँ पे this is not the exact topic, हाँ, क्योंकि एग्जैक्ट टॉपिक काफ़ी लंबा होता है, काफ़ी स्पेसिफिक होता है हमेशा बैंकिंग एग्जाम में टॉपिक हमेशा स्पेसिफिक होता है। यहाँ पे जो मेमोरी बेस्ड होती है वो यहाँ पे लिखा गया pros and cons of online education, efficient use of natural resource, importance of education for economy, equal opportunity for all, इस तरह के different different advantage of bank privatisation, इस तरह के टॉपिक आपको देखने को मिलते हैं जहाँ पे जो नॉर्मल चीज़ चल रही है नॉर्मल टॉपिक भी मिलती है और एक इकोनॉमी और बैंकिंग रिलेटेड टॉपिक भी आपको देखने को मिलती है। तो I think इसके लिए आप प्रिपरेशन पहले से कर रहे होंगे, कैसे आर्टिकल्स पढ़ रहे होंगे, जैसे मैंने बताया था पहले भी आपको SBI PO के स्ट्रैटेजी में, वो आप फॉलो कर रहे होंगे तो आप लिख पाएंगे। फॉर्मेट क्या होगा वो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ फटाफट से। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पे पेपर को अटैम्प्ट करने का सिक्वेंस क्या होगा। तो सिक्वेंस जहाँ तक मैंने अटैम्प्ट किया है, जिस तरीके से मैं करते आ रहा हूँ, मैं लेटर को पहले अटैम्प्ट करता हूँ। लेटर में मैं देता हूँ यहाँ पे सात से आठ मिनट, सेवन टू एट मिनट मैं फिनिश करने की कोशिश करता हूँ। उसके बाद बात करते हैं हम लोग ऐसे पे आ जाते हैं। ऐसे को आप कोशिश कीजिए कि सेवनटीन टू एटीन मिनट में इसे कंप्लीट करने की, और आप मान के चल चलिए कि आपका हो जाए। अगर आपको फॉर्मेट पता है, कंटेंट पता है, typing speed is not an issue, आप आराम से सात से आठ मिनट में लेटर कंप्लीट कर लेंगे। ऐसे भी आप आराम से सत्रह अठारह मिनट में कंप्लीट कर लेंगे। कई बार समय ज़्यादा लग जाता है इसे में, लेकिन इसे बता रहा हूँ आपको, इन दोनों को अगर आप ऐड करेंगे यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स मिनट के आसपास हो जाएंगे। तभी भी आपके पास यहाँ पे फोर मिनट का समय रहेगा। इस फोर मिनट पे आपको करना क्या है, जो भी आपने लिखा है लेटर को या फिर ऐसे को, उसे आपको रीड करना है, चेक करना है कहीं उसमें कोई एरर तो नहीं रहे। कई बार होता है टाइप करते वक्त एल के जगह के प्रेस हो जाता है, के के जगह जे प्रेस हो जाता है, वी के जगह सी प्रेस हो जाता है, ई के जगह डब्ल्यू प्रेस हो जाता है। इन एरर्स को आप यहाँ पे चेक करेंगे तो आपको कई जगह स्पेलिंग मिस्टेक आपको मिलेंगे, जो कि स्पेलिंग मिस्टेक नहीं है, वो आपका टाइपिंग एरर है। तो उन चीज़ों को आप वहाँ पे सही कर सकते हैं। तो डेफिनेटली ध्यान रखें हमेशा लास्ट में फोर मिनट ही सही नहीं, कम से कम दो से तीन मिनट आप बचाएं समय, जिससे आप इन चीज़ों को दोबारा पढ़ के प्रूफ रीडिंग करके अपने एरर को दूर कर सकें। This is very important. और मैंने भी दिया है कई बार, तो वहाँ पे मेरे लास्ट टाइम जब मैंने दिया था तो उसमें मेरे दो मिनट्स बच गए थे, बाकी समय लेटर और ऐसे में चला गया था। अब लिखना कैसे कैसे है, फॉर्मेट क्या होना चाहिए, उसके बारे में बात करते हैं। उससे पहले बात करेंगे Writing Tips, लिखने के लिए किन किन चीज़ों की हमें प्रैक्टिस करनी होगी, क्या क्या हमारे माइंड में होने चाहिए, हमारी स्ट्रेटजी क्या होगी। सबसे पहले आपको प्रॉपर फॉर्मेट में लिखना है। अगर आप ऐसे लिख रहे हो फॉर्मल इनफॉर्मल, उसका जो फॉर्मेट होता है उस फॉर्मेट को फॉलो करेंगे। फॉर्मेट पे ही आपके मार्क्स, बहुत सारे मार्क्स आपके उसी पे मिल जाते हैं। ऐसे लिख रहे हैं तो ऐसे का भी जो एक फॉर्मेट होता है उस फॉर्मेट को आप फॉलो करेंगे, मैं बताऊंगा आपको आगे। हमेशा अपने ऐसे को अपने लैंग्वेज में लिखें, मतलब अपने एक अपने तरीके से लिखें उसको। ग्रामेटिकल मिस्टेक को अवॉइड करें। कैसे कर सकते हैं? जब आप जब भी कुछ टाइप कर रहे हो, लिख रहे हो, तो सेंटेंस लिखे, छोटे सेंटेंस, अपने थॉट्स को स्मॉल फ्रेगमेंट्स में बांटें, उसे फिर लिखें। ऐसा नहीं कि जैसे आप पढ़ते हैं एडिटोरियल में, वहाँ पे लंबे लंबे सेंटेंस लिखे होते हैं। जब आप लॉन्ग सेंटेंस लिख रहे होते हैं वहाँ पे ग्रामेटिकल ग्रामर को बहुत ज़्यादा फॉलो करना पड़ता है, बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है, तो वहाँ पे आप मिस्टेक कर सकते हैं। तो वो गलती ना करें, स्मॉल सेंटेंस लिखेंगे तो ग्रामर भी आपका मेंटेन कर पाएंगे, वहाँ पे मिस्टेक नहीं होगी। Avoid spelling mistake. Spelling mistake ये भी आपके अपने हाथ में है। You don't have to need jargons, difficult difficult vocabs. आप नॉर्मल वोकैब लिखिए, नॉर्मल वर्ड्स का यूज करें और आराम से उन्हीं वर्ड को यूज करें जिस जिसके स्पेलिंग आपको सही से आते हों। ऐसा कोई वर्ड लिखने की कोशिश ना करें और ऐसा रिकमेंडेड भी नहीं होता है कि आप कुछ अच्छे अच्छे वोकैब लिखें। नॉर्मल वर्ड्स का यूज करें, अपनी फीलिंग्स को आराम से एक ईजी लैंग्वेज में शेयर करें, इससे आपकी स्पेलिंग मिस्टेक भी नहीं होगी। प्रॉपर पंक्चुएशन, कहाँ पे आपको फुल स्टॉप देना है, कहाँ पे पैराग्राफ चेंज करना है, कहाँ कॉमा यूज करना है, इन सब चीज़ का आप ध्यान रखें। इस पर भी आपके मार्क्स डिडक्ट होते हैं। और एक बात और ध्यान रखेंगे, कीबोर्ड में किस जगह पे आपका सेमी कॉलन होता है, कहाँ पे पोस्ट, कहाँ पे आपका कॉलम होता है, कहाँ पे कॉमा होता है, वो आप देख लेंगे। कई बार बहुत पता ही नहीं होता, बस टाइप करने आता है, ठीक है, उसका भी आप ध्यान रखेंगे। राइट इन कॉन्टेक्स्ट और टॉपिक, जो भी आपका टॉपिक दिया गया है उसी के कॉन्टेक्स्ट में लिखेंगे। ऐसा नहीं है कि आप टॉपिक में दिया गया है ऑनलाइन एजुकेशन के प्रॉस कॉन्स के बारे में, आप किसी और चीज़ के बारे में वहाँ बात कर रहे हैं, तो ऐसा आप बिल्कुल नहीं करेंगे। इन छः स्टेप को अगर आप फॉलो करते हैं, डेफिनेटली आपका जो एसे लेटर है दोनों आपका अच्छे से होगा और इस पर मार्क्स जो होते हैं रेट कम से कम होंगे। कई बार कई लोग मुझे बोलते हैं कि सर मैंने जो वर्ड्स बताए गए थे 150, 170 या फिर 250 से 300 बीच में मैंने लिखा है पूरा पूरा, मैंने स्पेलिंग मिस्टेक भी नहीं किया, लेकिन फिर भी मेरे यहाँ पे मार्क्स कट गए। तो क्यों कट जाते हैं? क्योंकि कहीं ना कहीं आप वहाँ मिस्टेक कर रहे होते हैं, आपकी ग्रामर मिस्टेक हो रही होती है, पंक्चुएशन मिस्टेक आप कर रहे होते हैं, कॉन्टेक्स्ट से बाहर जाकर लिख रहे होते हैं। तो आपको स्टिक टू टॉपिक, जो आपको टॉपिक दिया गया है उस टॉपिक पे आपको स्टिक रह के लिखना है। इन बातों का आप ध्यान रखेंगे तो आपका ये सेक्शन जो है काफ़ी अच्छा जाएगा। 50 मार्क्स का पेपर आता है ये, 50 मार्क्स में आप आराम से अच्छा स्कोर कर सकते हैं। Okay, now moving to the format of the essay and letter. सबसे पहले बात करते हैं एसे की। एसे में आपको जैसे जो भी टॉपिक दिया गया उस टॉपिक को पिक स्टार्ट कैसे करना है, पहले जो भी आपको बताया गया है। सबसे पहली बात, बैंकिंग में जो भी टॉपिक्स आते हैं वहाँ पे आपको एसे 250 वर्ड में लिखना होता है, ठीक है। और 250 वर्ड काफ़ी कम होते हैं, इसमें आप बहुत वास्ट आप जाके नहीं लिख सकते हैं। और जो टॉपिक भी आपके आते हैं वो भी काफ़ी स्पेसिफिक होते हैं, वो आपसे पूछ रहे होते हैं pros and cons of online education, या फिर कोई भी चीज़ बात कर रहे हो तो उसमें से किसी एक चीज़ पे फोकस कर रहे होते हैं वो लोग। तो जिस चीज़ पे फोकस कर क्वेश्चन पूछा जा रहा है, just stick to that topic, just stick to that, उस पर आपको लिखना है। अब आपसे मान लो पूछ रहे हैं कि pros and cons of online education, how can you write? First of all you will start with a little, uh, start with us few sentence about the online education now emerging in India, किससे कैसे इमर्ज कर रहा है, थोड़ा सा बताना है, एकदम शॉर्ट में ब्रीफली बताना है आपको स्टार्ट करने के लिए, ठीक है। आप उसे कह सकते हैं कि इंट्रो का पार्ट, ठीक है। उसके बाद आपसे बात किया गया ऑनलाइन उसका प्रोज एंड कॉन्स के बारे में, फिर आप बताए वहाँ पे प्रोज के बारे में, ठीक है, फिर बताए कॉन्स के बारे में, ठीक है, पैराग्राफ चेंज करते रहें। उसके बाद अगर आपने कॉन्स लिखा है तो थोड़ा सा आपको सजेस्टिव मेथड बताना पड़ेगा कैसे उसको सही कर सकते हैं, है ना। जो भी आपके प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, जो भी इशूज हैं, जो आप यहाँ पे कौन से मेंशन किए होंगे, उन चीज़ों को एड्रेस करने के लिए क्या स्टेप लिए जा सकते हैं आगे समय में। जैसे कि जनरली क्या होता है ना, पायरेसी होती है, कंटेंट पायरेसी होती है, ऐसे कई चीज़ें होती हैं, तो उसको आप कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं, क्या उस आपके जो स्टेप्स होंगे वो आप यहाँ पर सजेस्ट करें। उसके बाद फिर आराम से ऐसे को कंक्लूड करें। तो ये तरीका एक होता है, फॉर्मेट होता है। मैंने बताया एक टॉपिक लेकर के इस तरीके से जो भी टॉपिक आपके पास हो, जो भी इसके बारे में बात किया जा रहा है, just stick to that topic, उसी पे आपको उसी कॉन्टेक्स्ट में लिखना है, उसके बाहर आपको नहीं जाना है। अगर आपके पास आइडिया है, आपके पास कंटेंट दिमाग में है, तो पहले थोड़ा सा समय लें। जैसे आपने टॉपिक पढ़ा तो पहले थोड़ा सा आउटलाइन कर लें, आपको दिमाग में कई बातें आएंगी, जैसे जो जो बात आती जाए आपके बारे में उन चीज़ों को आप इस तरीके से लिखते जाएं, 1 2 3 4 करके, यहाँ पे ये, यहाँ पे ये, हाईलाइट्स, आउटलाइन से आउटलाइन कहते हैं, लिखते जाएं आउटलाइंस को। उसके बाद आउटलाइंस आपने लिख रखा है पेपर पे या कहीं भी, बस उसको बस एक बार जो टाइप कर रहे हो उसको आप ग्रोथ हो करते रहें कि इसमें से कोई टॉपिक तो मेरा कोई ऐसा आउटलाइन तो छूट तो नहीं गया, उसे आप एक प्रॉपर वे में लिख दें। और most important thing, maintain coherency.
आपका जो भी ऐसे लिख रहे हैं वो आपका कोहेरेंट होना चाहिए। ऐसा नहीं कि पहले कुछ लिख दिए बाद में कुछ लिख रहे हैं। जैसे आप पैरा पैराजम्बल सॉल्व कर रहे होते हैं वहाँ पे क्या करना होता है, हमें A B C D E में अरेंज करना होता है पैराग्राफ के सेंटेंसेस को। वो कैसे करते हैं वहाँ पे क्या करते क्या हैं, कोहेरेंसी मेंटेन करते हैं। इस सेंटेंस के बाद ये, इसके बाद ये, इसके बाद ये, सेम एज आपको यहाँ भी कोहेरेंसी मेंटेन करना है। इस बात का प्रॉपर आपको ध्यान रखना है। और जो मैंने बताया टिप्स में, स्पेलिंग, ग्रामेटिकल मिस्टेक, पंक्चुएशन, ये सब आपको एरर नहीं करने हैं। आपका ये ऐसे का आराम से हो जाएगा। ठीक है, थोड़ा सा समय लेकर के आप इसे आराम से करते हैं और एग्जाम में जाने से पहले इसकी प्रैक्टिस आप जरूर से कर लेंगे। Now coming to the letter part, letter में कैसे करना है और जो आपका डाउट्स है ना वो भी मैं आपको क्लियर कर दूंगा। कहाँ पे स्पेस बार प्रेस करना होता है, कहाँ पे इंटर प्रेस करना होता है, कैसे करना होता है, वो सब कुछ हम लोग यहाँ पे देख लेंगे। तो यहाँ पे मैंने एक टॉपिक ले रखा है जो कि मोस्ट प्रोबेबल आपको इस साल देखने को मिल सकता है। Write a letter to the branch manager for cash stuck in CDA machine. SBI SBI का एक मशीन होता है सीडीए मशीन, जहाँ पे हम लोग कैश को जमा करते हैं। कई बार क्या होता है, कैश उसमें डालने के बाद वो उसमें स्टक हो जाता है, वो डिपॉजिट हो नहीं पाता है और ना ना वो कैश बाहर मिलता है। इस पर हो सकता है आपको ब्रांच मैनेजर को लेटर लिखने को दिया जाए जहाँ पे आपको लिखना होगा। तो अभी मैं आपको एग्जैक्टली लिख के दिखाऊंगा फॉर्मेट कैसा होता है, किस फॉर्मेट को आपको फॉलो करना है और उस फॉर्मेट को फॉलो करके आप अपने एसे को अच्छे तरीके से, तो लेटर को अच्छे तरीके लिख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। यस, थोड़ा सा मैं इसे, yes okay I think now. तो शुरू करते लिखना। सबसे पहले करते हैं कि हम लोग अपना लिखते हैं एड्रेस, जहाँ से भी आप बिलोंग करते हैं। अपना कोई ज़रूरी नहीं है कि आप अपना जहाँ पे हैं बिल्कुल एग्जैक्ट लिखने का, कोई भी एड्रेस आप रैंडम एड्रेस लिखते हैं। जैसे कि मैं हमेशा ही प्रेफर करता हूँ कोई भी रैंडम एड्रेस लिखने का, like I am writing like block A anything, sector कुछ भी, thirty six Chennai, pin code six triple zero three six, ये हो गया। इसके बाद आपको इंटर प्रेस करना है, इसके बाद आपको इंटर प्रेस करना है। ब्लैंक स्पेस दे करके आप इंटर प्रेस करेंगे तो कर्सर आपका नीचे नहीं आएगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है। आपको डायरेक्ट जैसे सिक्स खत्म हुआ, सिक्स के एंड होने के तुरंत बाद इंटर प्रेस करें। अब आप चाहेंगे कि इसके बीच में जनरली करते हैं कि हम इसके बीच में यहाँ पे एक गैप रखते हैं, इसके बाद लिखना क्या लिखना हुआ डेट, हमें डेट लिखना है, लेकिन इसके बाद इंटर प्रेस करेंगे तो वो नीचे नहीं आएगा। आपके एग्जाम हॉल में जैसे यहाँ पे इंटर नीचे आ गया ना, वो नीचे नहीं आएगा। आपने इस जगह से इंटर प्रेस किया, इसको इंटर दोबारा प्रेस करेंगे, वो नीचे नहीं आएगा, वहीं पे रहेगा। तो उसके लिए परेशान नहीं होना है आपको। जैसे ये हो गया आपको यहीं से लिख देना है, इसमें कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। जैसे आज डेट क्या है, सेकेंड दिसंबर सेकेंड दिसंबर 2023 हो गया। फिर आपको इंटर प्रेस करना है। इंटर प्रेस जस्ट थ्री खत्म होने के तुरंत बाद बिना स्पेस बार दिए आपको इंटर प्रेस कर देना है, ठीक है। अब इंटर प्रेस करेंगे नीचे वो नहीं आएगा। अब क्या लिखना है, ये हो गया हमारा, हम लोग का एड्रेस, मेरा एड्रेस, और ये हो गया डेट आज का। इसके बाद नीचे लिखना होगा, आप किसे लिख रहे हैं, ब्रांच मैनेजर लिख रहे हैं, तो लिखना होगा द ब्रांच मैनेजर, लाइक मिल गया स्टेट बैंक को S T A T State Bank of India, ठीक है। अब ये कहाँ पे है, तो ये मिल गया यहाँ पे ब्लॉक, ब्लॉक सी, रैंडम कुछ भी, ब्लॉक सी, ये क्या हो गया, इस बात का आपको ध्यान है, कई बार आपका मिस्टेक ही हो जाता है। सेक्टर ए सेक्टर थर्टी सिक्स है, चलो ठीक है, वही रहने देते हैं। चेन्नई सिक्स ट्रिपल जीरो थ्री सिक्स, या कुछ भी रैंडम कुछ भी लिखते हैं, zero zero one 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 triple one double zero double zero one, कुछ भी रैंडम। अब ये हो गया, ऊपर हो गया मेरा एड्रेस, नीचे हो गया आज का डेट, नीचे हो गया द ब्रांच मैनेजर और ब्रांच का स्टेट बैंक ऑफ इंडिया उसका एड्रेस। फिर आपको इंटर प्रेस करके नीचे आना है। अब इंटर दोबारा प्रेस को होगा नहीं, जैसे मैंने बताया आपको पहले। अब लिखना आपको subject, J E C T subject semicolon, ठीक है। अब आप कर क्या रहे हैं, यहाँ पे आपको एक कंप्लेंट लिख रहे हैं ना, तो लिखना होगा आपको complaint, complaint regarding cash stuck in CDM, ठीक है, हो गया, सब्जेक्ट हो गया। नीचे आना है, नीचे आपको सिंपल लिखना है, सर मैम लिखे या फिर डियर सर मैम लिखे, whatever you want you can write, dear sir ma'am, ma'am लिखे या फिर मैडम लिख दे, कुछ भी लिखे, बिल्कुल चलेगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं इसमें। इसके बाद आपको यहाँ से एंटर पे नीचे आ जाना है। अब आपको यहाँ पे लिखना है आपके जो भी कंसर्न है उसके बारे में बताना है, लाइक आपका, आप बताइए वहाँ पे आ, आपका अकाउंट नंबर क्या है, आप इस ब्रांच के किस ब्रांच से बिलोंग करते हैं, आपका आपने कब आप जो यहाँ पे डिपॉजिट करने की कोशिश कर रहे थे and CDM machine malfunction हुआ और cash has been stuck in the machine and it has not been deposited yet. और फिर आपको जो वहाँ से रिस्पॉन्स कोड मिला होगा या फिर आपको जो स्लिप मिला होगा एटीएम मशीन से, सीडीएम मशीन से, वो स्लिप में जो भी रिस्पॉन्स कोड होगा वो वहाँ लिख दीजिएगा। Response code on the slip is zero six zero whatever, कुछ भी रैंडम, और बताइएगा कि इस कंसर्न को दूर करने के लिए और जो भी अकाउंट, जो भी अमाउंट स्टक हो गया है उसे जल्द से जल्द रिट्रीव करने के लिए मेरे अकाउंट में।
और या फिर अगर कोई और प्रोसेस है तो वहाँ पे लिखने के लिए कि suggest the step that I have to take to retry my amount that has been stuck in the CDM machine. इस तरीके से आप यहाँ पे नीचे आराम से इस तरीके टाइप कर लीजिएगा, ठीक है। प्रॉपर फॉर्मेट में आपको बिल्कुल कॉन्साइज वे में, बहुत ज़्यादा लंबा करना नहीं है और वर्ड्स का ध्यान रखना है। थोड़ा सा वर्ड आप वहाँ पे देख सकते हैं, बॉडी में अपने वर्ड्स को आप बढ़ा सकते हैं और एक रिक्वेस्ट के साथ आराम से लेटर को एंड करना है। और इसके बाद जैसे आपका ये बॉडी का पार्ट हो जाए, बॉडी का पार्ट कंप्लीट होने के बाद ठीक नीचे आना है आपको इंटरप्रेस करके, और ज़्यादा नीचे जाएगा नहीं वो, ये लिखना है योर्स सिंसियरली या फिर फेथफुली, कुछ भी चलेगा, सिंसियरली कॉमा देना आपको यहाँ पे, फिर नीचे अपना नाम, don't use your own name, बस सिंपल आप यहाँ पे टाइप कर दें कुछ भी, लाइक मैं टाइप कर दे रहा हूँ एबीसी, ठीक है। और ये हो गया आपका लेटर यहाँ पे कंप्लीट, ठीक है। तो इस फॉर्मेट को अगर आप फॉलो करते हैं, जिस जैसे जैसे मैंने लिखा है, जहाँ जहाँ मैंने कॉमा दिया है, जहाँ जहाँ मैंने इंटरप्रेस किया है, इस बात को आपको ध्यान रखना है। फॉर्मेट को फॉलो करेंगे, बिल्कुल आपके इस फॉर्मेट पे ही आपको नंबर मिल जाएंगे। ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी मार्क्स के आपके यहाँ पे लेटर आते हैं, जिसमें से ट्वेंटी में से आप कह सकते हैं टेन, टेन मार्क्स के आसपास, टेन से ट्वेल्व मार्क्स के आसपास आपको फॉर्मेट और मार्क्स मिल जाएंगे। उसके बाद बाकी जो भी आप यहाँ लिखेंगे बॉडी में, ग्रामेटिकल मिस्टेक अगेन आपको नहीं करना है, सही से लिखेंगे तो आपका यहाँ पे आराम से मिल जाएगा। स्टक करेंगे टॉपिक पे, ऐसा नहीं कि बिना मतलब की बातें लिखे जा रहे हैं, आपका अकाउंट है, इतना पैसा आपके अकाउंट में है, उससे मतलब नहीं है। स्टिक टू टॉपिक, आपका सीडीएम में कैसे स्टक हो, कितना अमाउंट स्टक हुआ है वो लिखें, आपका अकाउंट नंबर क्या है वो लिखें, जो आपका वहाँ पे स्लिप जनरेट हुआ उसे आप अटैच कर दें, इस बात को वहाँ पे मेंशन कर दें। That's all. इस तरीके से आपका यहाँ पे लेटर का पार्ट यहाँ पे कंप्लीट होता है। आई थिंक आपकी समझ में आ गया होगा, आप आराम से आप यहाँ पे कर पाएंगे। ओके, अब चलो आगे बात कर लेते हैं कुछ जो आपके डाउट्स आ रहे होते हैं उसके ऊपर। ये हो क्या हम्म, आ, जो मैंने बताया आपको, राइटिंग जब आप कर रहे होंगे ऑनलाइन स्क्रीन पे अपने एग्जाम में, तो वहाँ पे जो कैसा आता है, इस तरीके से आपका बना होता है लिखने का बॉक्स, न्यू पैटर्न जो है वो चल रही है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा फर्स्ट, जिसमें लिखा होगा आपका लेटर, यहाँ पे सेकंड होगा इसमें लिखा होगा एसे। और जैसे आप मान लो कि आपने लेटर पे क्लिक किया, लेटर पे से क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका इस तरीके से आ जाएगा क्वेश्चन पैलेट, जहाँ पे लिखा होगा वन टू थ्री। वन पे क्लिक करेंगे तो पहला जो ऑप्शन आपके पास है वो आपको यहाँ पे क्वेश्चन डिस्प्ले होगा पूरा, इसमें लिखा होगा क्या लिखना है आपको। सेकंड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे डिस्प्ले होगा सेकंड क्वेश्चन, थर्ड पे क्लिक थर्ड क्वेश्चन डिस्प्ले होगा। सेम लेटर के लिए भी ऐसे दोनों के सेम होगा। नीचे यहाँ पे बॉक्स बना होगा और इस जगह पे नीचे में यहाँ पे आपको वर्ड काउंट चल रहा होगा। इस जगह पे, इस जगह कहीं भी एक जगह पे आपका वर्ड काउंट चल रहा होगा।
ठीक है। और वर्ड आपका फिक्स किया होगा, उससे अधिक जो भी आपका लिमिट दिया गया होगा उस लिमिट से अधिक आप वहाँ पे लिख नहीं पाएंगे, ठीक है। तो बस जैसे आपको मान लो कि आपको सेकंड टॉपिक जो है उस पर आपको लिखना है, आप क्या करें, सेकंड टॉपिक पे सेकंड पे क्वेश्चन पे क्लिक करें और यहाँ पे आपको क्वेश्चन नंबर कुछ भी नहीं देना है क्योंकि सेकंड क्वेश्चन के लिए ही आप यहाँ पे आंसर लिख रहे होंगे। बस यहाँ से आप टाइप करना शुरू कर दें, ठीक है। टाइप को टाइपिंग एंड करें और टाइपिंग करते वक्त मैंने बताया आपको एंटर प्रेस करने का बता दिया आपको, स्पेस बार देने के बाद एंटर प्रेस करेंगे तो वो नीचे नहीं जाएगा, आपको स्पेस बार नहीं देना है, सीधे एंटर प्रेस कर तो नीचे नीचे वो चला जाएगा। दो बार वो नीचे नहीं जाएगा। आप चाहेंगे कि सेंटेंस और सेंटेंस के बीच में एक ब्लैंक्स रखने का, जगह रखने का, वो नहीं जाएगा। तो आप सिंपल वही तरीका है, उसी को फॉलो करें और कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। ऑलराइट, बस इस इन सब इस चीज़ को आपको फॉलो करना है, आपका जो इसका पार्ट है वो आपका कंप्लीट हो जाएगा, इसमें आपको कोई भी दिक्कत आपको नहीं आएगी। ये तो पूरा प्रॉपर फॉर्म में बता दिया आपको, सब कुछ मैंने बता दिया। आप इसको अच्छे से प्रैक्टिस करें, एक दो बार कम से कम आप इसकी प्रैक्टिस कर लें और प्रैक्टिस करने के बाद उसके ग्रामेटिकल मिस्टेक को चेक करें। ग्रामरली एक साइट होती है या फिर उसके आप प्लगइन भी इंस्टॉल कर सकते हैं अपने डेस्कटॉप में। टाइप करने के बाद उसे आप उसके ग्रामेटिकल मिस्टेक को आप चेक करें, ग्रामरली पे चेक करें, जहाँ से आपको जो भी मिस्टेक होंगे वो आपको पता चल जाएंगे, उससे आप वहाँ पे सही करने की कोशिश करें। लास्ट टू थ्री डे बचा हुआ, इसमें आप दो तीन हर दिन दो दो बार भी लिख के प्रैक्टिस कर लेंगे अगर आप, तो ये चीज़ आपका आराम से हो जाएगा। That's all in this video. I think मैंने सब कुछ आपको बता दिया। और चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा, वीडियो को अच्छा लगा है तो जरूर से LIKE कीजिएगा, और कोई भी डाउट्स अगर रह गए हों आपके इसमें तो आप नीचे डेफिनेटली कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हैं। ओके, तो मिलते हैं हम लोग फिर सेवन पी एम पे आज की क्लास में। क्वांटिटी क्लास में जरूर से आइएगा। और ये कुछ हैंडल से आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं, Telegram Group से जुड़ जाएंगे जहाँ पे आपको नोटिफिकेशन एवरीथिंग की अपडेट्स आपको यहाँ पे मिलती रहेगी। ऑलराइट, थैंक यू, मिलते हैं फिर क्लास में।